गाइज मुझे इस भाई का कमेंट आ रहा था कि सर मेरे पास छह खरगोश थे, चार मर गए, दो बीमार हैं, खाना पीना नहीं कर रहे हैं, सर क्या करूं, क्या उन्हें ठंडी लग गई है? और इस सिस्टर का कमेंट है, सर मेरी दो मादा खरगोश नौ महीने की थी, दोनों दो ही दिन के अंदर मर गई, अचानक क्यों, क्या कोई बीमारी चल रही है और उनके मरने का क्या कारण है? और इस सिस्टर का कमेंट है कि आज सुबह मेरा नर खरगोश अचानक मुझे मरा हुआ मिला, जबकि मैंने उसे केज के अंदर सुरक्षित रखा था। Please reply sir ji please, बहुत दुख हो रहा है। तो गाइज आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ देखने और जानने वाले हैं कि खरगोश इस समय किसी बीमारी से मर रहे हैं या उनके मरने का क्या क्या कारण हो सकता है और उन्हें मरने से बचाने के लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए। तो गाइज वीडियो को पूरा देखना, जरा भी स्किप मत करना। अगर आप भी एक पेट रैबिट लवर हैं तो जिससे आप भी अपने रैबिट को अचानक मरने से बचा पाएं और अपने रैबिट को हमेशा सेफ एवं सुरक्षित रख पाएं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं रैबिट से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहां रैबिट से रिलेटेड कुछ न कुछ नई जानकारी जरूर मिलेगी। तो चलिए गाइज ज्यादा बातें ना करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि अभी खरगोश के मरने जैसी कोई भी बीमारी नहीं फैली हुई है कि जिसकी वजह से खरगोश मर रहे हैं। और गाइस खरगोश के इस मौसम में मरने के पांच बड़े कारण हैं। अगर आप इन पांच में से कोई भी गलती कर रहे हैं तो तुरंत बंद कर दीजिए, वरना आपके प्यारे बेबी बनी की जान भी जा सकती है। तो गाइस वो पांच बड़ी गलतियां कौन कौन सी है, आइए नंबर वाइज जान लेते हैं। नंबर वन, ठंड में जरा सी भी लापरवाही करने पर। गाइस अभी ठंड का मौसम है और अगर आप अपने प्यारे बेबी बनी को कहीं बाहर खुले में या बालकनी वगैरह में रखते हैं और वहाँ ठंडी हवाएं आती जाती हैं, भले ही धूप निकला हो, तब भी आपके खरगोश को इजीली ठंड लग सकता है और फिर आपके प्यारे बेबी बनी की जान भी जा सकती है। इसलिए आप हमेशा ठंड में अपने रैबिट को ठंड से बचाने के लिए खुली हवा वगैरह से बचा कर रखें, वरना रात में ठंड ज्यादा बढ़ जाने की वजह से इजीली आपके रैबिट को ठंड लग जाएगा और आपका प्यारा बेबी बनी अपनी जान से हाथ धो बैठेगा। नंबर टू, सही डाइट देने में लापरवाही करना। गाइस अगर आप ठंड के मौसम में अपने रैबिट को जरा भी उल्टा सीधा खाना खिलाएंगे तब भी इजीली उसके मरने का खतरा बढ़ जाएगा। जैसे अगर आप उसे सुबह और शाम ज्यादा हरी पत्तियां, पानी वाली सब्जियां, फल वगैरह बहुत ज्यादा खिला देते हैं तब भी उसका लैट्रिन पतला हो जाएगा और उसे गैस की प्रॉब्लम होने लगेगी, उसे ठंड भी इजीली लग जाएगा। इसलिए आप हमेशा अपने रैबिट को सुबह और शाम में ज्यादा हरी घास और हे ड्राई फीड वगैरह ही देने की कोशिश करें। और दोपहर में आप हरी पत्तियां, हरी सब्जियां, पानी वाले फल वगैरह ये सब चीजें दे सकते हैं, क्योंकि फल और पानी वाली सब्जियां, हरी पत्तियां वगैरह भी खरगोश को देना जरूरी होता है, जो उसके अंदर के पानी की कमी को पूरा करता है। तो गाइस कहने का मतलब है कि ठंड में आपको दोपहर में ही हरी पत्तियां, पानी वाली सब्जियां, फल वगैरह देना चाहिए। नंबर थ्री, गीलेपन से बचाना। गाइस आपको ठंड में भूल कर भी कभी अपने रैबिट को नहीं नहलाना चाहिए और उसे गीला होने से भी बचाना है। और जहां भी उसे रखते हैं उस जगह की दो से तीन बार दिन में आपको साफ सफाई जरूर करना चाहिए, जिससे वहां उसके सुसु पोटी करने की वजह से जो भी गीलापन वगैरह हो वो दूर हो जाए।
और सर्दी जुकाम या बुखार की समस्या से ग्रस्त होकर उसके मरने का खतरा जरा भी ना हो। नंबर फोर, शिकारी जानवरों का डर और दहशत। गाइस आप जहां भी अपने खरगोश का केज या पिंजरा रात में रखते हैं, आप इस बात का ध्यान रखें कि वहां रात में बहुत ज़्यादा शिकारी जानवर जैसे कुत्ता, बिल्ली, सियार, लोमड़ी या इसी तरह के तमाम जानवरों का रात में आना जाना ना हो, वरना वो रात में खरगोश के पिंजरे के अगल बगल चक्कर लगाएंगे या पंजे वगैरह मारेंगे और खरगोश को खाने की कोशिश करते रहेंगे। तो वो पिंजरे में होने की वजह से भले ही खरगोश को कोई नुकसान ना पहुंचा पाए, पर आपके खरगोश पूरी तरह से डर जाएंगे और डिप्रेशन में भी जा सकते हैं, जिसकी वजह से खरगोश को हार्ट अटैक वगैरह भी हो सकता है और वो रात में ही मर सकते हैं। क्योंकि गाइज आपको तो पता ही है कि खरगोश प्यारा, क्यूट और नाजुक होने के साथ साथ बहुत ही डरपोक जानवर भी होता है। नंबर फाइव, खरगोश को मारना पीटना या उन्हें टार्चर करना। गाइज अगर आप अपने खरगोश को टार्चर करते हैं या किसी गलती की वजह से उसे मारते पीटते हैं या बहुत ज़्यादा दौड़ाते हैं, परेशान करते हैं, तब भी वो डिप्रेशन में जा सकता है और रात में रखने के बाद सुबह जाकर देखने पर वो हार्ट अटैक वगैरह की वजह से मरा हुआ भी आपको मिल सकता है। तो गाइज कहने का मतलब है कि आप हमेशा चाहे ठंडी का मौसम हो, बरसात का मौसम हो या फिर गर्मी का, आपको अपने रैबिट की केयर हमेशा अच्छे से करते रहना है, वरना जरा सी भी लापरवाही हो जाने पर उसके मरने का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है। और गाइज अगर आप इनमें से कोई भी गलती अपने रैबिट के साथ करते हैं तो अभी से करना बंद कर दीजिए और अपने रैबिट को मरने से बचाइए। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।